एंतनी उसने मुझे एक रात के लिए उसके घर बुलाया था तोकि उसके मॉम डैड एक हदे के लिए बाहर होलिडेस के लिए जा रहे थे मैं साइकल से राइट करते हुए उसके घर पहुचा है बेसी के लिए हर वीडियो गेम खेला जो उसके पास थे फिर उसके बाद हमने प्रैंक कॉल करना चालो किया अल्टिमेटली एंतोनी मेरे पीचे बैग्राउंड में हस रहा था तो मुझे मेरे सेंटेंस फर्म करने हो ने रहे थे और मैं अपने सेंटेंस में स्टमबल कर रहा था अल्टिमेटली मैं खुद हस पढ़ा मैंने इसके पहले कभी प्रैंक कॉल किये नहीं थे तो definitely I suck at it लेकिन जो आदमी मेरे से बात कर रहा था वो एकदम silent था तो तब ही मैंने अपने आपको कंट्रोल किया और conversation को आगे बढ़ाया conversation कुछ इस तरह हुआ आँ sir आपको बुरा तो नहीं लगेगा अगर मैं आपके कार से कोई टायर निकाल लू तुमारा नाम क्या है बच्चे मेरा नाम बॉब है यह सुनते ही मुझे ऐसे लगा किसी ने मुझे पर ब्रीक मार दी हो मैंने एंटनी की तरफ देखा उसकी शकल तो पहले से ही full of fear थी मैंने फोन काड़ दिया यही सोचते हुए कि वो जो कोई भी था उससे अब मुझे बात नहीं करनी है एंटनी, who the hell was that? मैंने उसे पूचा I, I, I don't know उसने मुझे कहा तुमारा caller ID या फिर डिस्प्ले तुमारा नाम ब्लैश करता है? नई, it shows my dad's name उसने कहा हम PC पे बैटे और सर्च करने लगे कि how it is possible कि किसी का नाम किसी को दिखे उनके phone number through ये कोई सेंस नहीं बना रहा था कि वो आदमी एंटनी का नेम कैसे guess कर वो भी इतने जल्दी वो तभी काफी young था कि अपनी personal information किसी भी sites पे share करे हमने end up किया ये सवाल याओ answers पे पूछते हुए लेकिन किसी को ऐसे similar experience नहीं हुआ था इसलिए वो question का किसी ने जवाब ही नहीं दिया मैंने उसे suggest किया कि वो उसके dad को call करे लेकिन उसने मुझे कहा कि मैंने किसी को invite किया ये बताऊंगा तो daddy बहुत चिलाएंगे so he didn't want a call तो हमने सोने का plan living room में ही बनाया तो हमने living room में ही movie देखना resume किया जो कि हम लोग ने आदी ही finish की थी वो phone call जो अभी हुआ था वो अभी भी हमारे mind में चल रहा था तभी Anthony और मैंने दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा जबी हमको आवाज आई दर्वाजी के lock की wiggle करने की और वो door knock done हुआ लेकिन दर्वाजा खुला ने क्योंकि वो दर्वाजा locked था Anthony ने टीवी बन कर दिया और मैं खेटकी की तरफ गया बाहर कौन है देखने के लिए मैंने खिड़की की ब्लाइंड सो spread किया और बाहर देखा वहाँ पे एक लंबा आदमी खड़ा था उसने ब्लाइंड को मूँ होते हुए notice किया और उसने मेरी तरफ देखा मैंने विंडोस के ब्लाइंड छोड़ दे और मैं और Anthony किचन में जाके छुप गए listening to any further noises हमने backyard gate खुलने की आवाज सुनी हैस backyard gate किचन के पास में ही था ओ शिट मैंने backyard दर्वाजा खुला ही रखा है Anthony ने मुझे urge किया कि वह वो दर्वाजा बंद कर के आओ मैं घर के hallway through back door की तरफ जा रहा था तबी मैं वहाँ पे froze हो गया जब मैंने एक back door के पीछे shadow देखी मैं sure नहीं था कि क्या उसने मुझे notice किया लेकिन मैं इतना sure था कि वो घर के अंदर देखने की कोशिश कर रहा है उसने दर्वाजा खोला और वो अंदर आ गया मैं kitchen में चला गया और Anthony को इशारे में कहा कि वो मुझे follow करे उपर की तरफ हम उपर Anthony के room में पहुझ गया as quietly as possible और धीरे से दर्वाजा भी बन कर लिया without making any noise हम उसके bed के नीचे crawl करते हुए चले गये उसके bed का cloth नीचे तब bed को cover करता था तो कोई अंदर नहीं देख सकता था until and unless वो cloth को move किया जाए नीचे का उपर staircase की तरफ आने वाला दर्वाजा खुल गया और अभी उस आदमी की footsteps staircase चड़ रही है ऐसे सुनाई दे रहा था अभी वो आदमी Anthony के room के बाहर आ चुका था room का दर्वाजा खुला मैं Anthony की breathing सुन सकता था footsteps मूँ होते हुए closet की तरफ चली गई और उस आदमी ने closet खोल दिया उस आदमी ने closet में पड़े हुए सारे कपड़े इधर उधर कर दिये जैसे कि किसी को ढून रहा हो जी हाँ हमें ढून रहा हो अब footsteps बेट की तरफ आई और वहाँ पे stop हो गई मुझे ऐसे लगा कि मेरा heart मेरे chest से explore होके बाहर निकलने वाला है Anthony की breathing काफी loud थी इसलिए मैंने अपने हाथ से उसका मूँ cover कर लिया फिर उसके बाद वहाँ पे कुछ देर के लिए silence था थोड़ा टाइम भीद गया फिर भी वहाँ पे silence ही था मुझे ऐसे लगा कि वो इंसान room से बाहर जा चुका है तब ही मैंने Anthony के मूँ से हाथ अटाया और उसके कान में whisper किया कि क्या हम यहाँ से अभी भाग सकते है वो इस सवाल का answer करने ही वाला था तब ही मैंने मेरे पूरी लाइफ की memory haunting चीक सुनी जो कि आज भी मेरे कालों में गुंसती है जब Anthony को drag किया गया bed से बाहर मैं crawl करके बाहर आया और Anthony को उस आदमी के हाथ में struggle करते हुए देखा मैंने desperately room के surrounding में देखा मुझे कोई weapon मिले जिससे मैं उस आदमी पे stab कर सकू तब ही मुझे बस एक screwdriver ही option में दिखा मैंने उस table से screwdriver उटाया उस आदमी की तरफ भागते हुए गया और उस आदमी के beat में मैंने वो screwdriver stab कर दिया उसने Anthony को छोड़ दिया वो एक pain में चला गया और हमको इतना time दे दिया कि हम उस घर से बाहर निकल सके road पे भागते होए जाना वो काफी risky था क्यूंकि उससे उसको हमारी position पता चल जाएगी और वो हमें chase करके पकड भी लेगा Anthony के neighbor का house बहुत जादा दूर था तो उनके पास जाना भी option में नहीं बन रहा था इसलिए हम जाड़ियों में चले गए और एक भूज के पीछे छुपके हम अगार की तरफ देख रहे थे और वो आदमी बाहर आया और वो आदमी backyard के इर्द गिर्द देखने लगा फिर वो जाड़ियों में scan करने लगा मुझे लगा उसने मुझे देख लिया जब उसके eye line हमारे direction से पास हुई ऐसे लग रहा था और फिर उसने अपना सर हमारे direction में move किया तभी मैं बूज के पिच्चे छुप गया जो ही वहा रहा है क्या? डूड, get up अपने को यहां से भागना होगा Anthony सच बोल रहा था वो आदमी हमारी तरफ ही आ रहा था He was approaching us very fast हम वहां से भागने लगे हमारे नीचे से जो leaves की आवाजे आ रही थी वो हमारा position उसको बता रही थी अभी हम काफी sure थे कि उस आदमी को हमारी position पता है हम तभी रुके जब का Anthony किसी चीज से टकराया और गिर गया मैंने Anthony के साथ नीचे crouch किया होप करते होए कि हम काफी दूर भाग के आ चुके होंगे लेकिन कुछ 20 सेकेंड भी नहीं होए होंगे और हमें फिर से footstep की आवाजे आने लगी उसी direction से जिस direction से हम भागते हुए आ रहे थे वो footstep स्लो हुई हमसे कुछ door trace की दूरी पर हम लोग नीचे मूर के लिए उसमें लेटे रहे फिर कुछ दिर बात वो footstep हमसे opposite direction में चलने लगी हम वहाँ पे लेटे रहे जब तक हमें वो आवाज पूरी तरह आना बंद हो गई और फिर हम वहाँ से हमारी घर की direction में भागने लगे जब मैं वहाँ से भाग रहा था नीचे leaves की आवाज और मेरी heavy breathing की आवाज के बीच में मुझे ऐसे लग रहा था कि मेरी पीचे से कोई भागते हुए आ रहा है मुझे बैक्यार में पहुझ गया और उसके घर के अंदर चले गया और इस बार हमने दर्वाजे को लॉक करना भोला नहीं हमने घर पे पहुझते हैं पुलीस को फोन किया मैंने किचन लाइट आउन कर दी और इमीज ये की तभी मैंने उसे देखा थोड़े सी ही दूरी पे ज़ाडियों में था वो ज़ाडियों के पीचे चला गया और डिसपियर हो गया वो आकरी बार था जब मैंने या फिर एंतनी ने उसे देखा होगा पात साल बीद गये लेकिन उसके बाद हमने कभी उस आदमी के बारे में सुना नहीं या फिर देखा नहीं सवाली बन के रह गया कि क्या ये सारी चीजे जो हुई थी वो क्या वो प्रैंक कॉल से रिलेटर थी लेकिन हाँ ये वो कहानी है जिसमें मैं और मेरा दोस्त एंतनी अल्मोस्ट मर ही गए थे